जय हिंद। विश्व इतिहास की युगांतकारी घटनाओं में समुद्री यात्राओं और भौगोलिक खोजों का महत्वपूर्ण स्थान रहा है। अगर हम लोग बात करें विश्व इतिहास की, तो इसमें जो युगांतकारी घटनाएँ हुई है, मतलब जो महत्वपूर्ण घटनाएँ हुई है, वो समुद्री यात्राओं के कारण ही संभव हो पाया है और भौगोलिक खोजों के कारण ही ऐसा हो पाया है। आधुनिक युग के आरंभ होने में जिन घटनाओं का निर्णायक योगदान रहा है, उनमें यह खोजें भी शामिल है। इनकी पृष्ठभूमि उस वैज्ञानिक प्रगति और आर्थिक विकास, विशेषकर व्यापारिक परिवर्तनों की चर्चा, व्यापारिक परिवर्तनों के द्वारा रची गई, जो मध्य युग के अंतिम चरण से ही आरंभ हो गई। इस कार्य में यूरोप के देशों ने अग्रणी भूमिका निभाई और यही कारण था कि आधुनिक युग में यूरोप का वर्चस्व समस्त समस्त विश्व में स्थापित हो गया। यह बात और है कि भौगोलिक खोजों का प्रारंभ करने वाला देश स्पेन और पुर्तगाल इस प्रतिस्पर्धा में धीरे धीरे पिछड़ते चले गए और नए देशों जैसे इंग्लैंड, हॉलैंड, फ्रांस, तत्पश्चात जर्मनी को इस दिशा में अधिक सफलता मिली। हम लोग जानते हैं कि स्पेन और पुर्तगाल ने इस प्रतिस्पर्धा को शुरू किया था, लेकिन यही लोग धीरे धीरे पीछे होते चले गए। हम जानते हैं कि विश्व की प्रारंभिक सभ्यताओं के काल से ही व्यापार एवं वाणिज्य परस्पर संपर्क के कारण रहा है। यह व्यापार मुख्यतः एक निश्चित मार्ग के माध्यम से होता था। प्राचीन एवं मध्यकाल में भी यूरोप एवं एशिया के मध्य प्रायः इन्हीं मार्गों का प्रयोग किया जाता था। परंतु विश्व के कई ऐसे क्षेत्र थे जिनमें जनजीवन तो विद्यमान था, लेकिन शेष विश्व से उनका जुड़ाव नहीं था, जैसे अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तथा एशिया के अन्य हिस्से। यद्यपि तेरहवीं शताब्दी की बात करें तो भारत होकर चीन तक की यात्रा विवर्णों ने यूरोपियनों को दक्षिण पूर्वी एशियाई समृद्धि का एहसास तो कराया था, परंतु इसका विशेष प्रभाव नहीं पड़ा।
कालांतर में व्यापक स्तर पर हुए भौगोलिक खोजों तथा उससे प्राप्त उपलब्धियों ने यूरोप में आधुनिक युग का मार्ग प्रशस्त किया। पुर्तगाली यात्री मार्को पोलो ने विजयनगर साम्राज्य की समृद्धि एवं चीन के शासक कुबलय खां के दरबार के वैभव का वर्णन अपने यात्रा वृत्तांत में किया है। कौन? तो पुर्तगाली यात्री। उसका नाम क्या है? तो मार्को पोलो ने। किनकी यात्रा वृत्तांत में चर्चा की है? तो पहला विजयनगर साम्राज्य की समृद्धि और दूसरा चीन के शासक कुबलय खां के दरबार के वैभव की के वृत्तांत का वर्णन किया है। मध्यकालीन यूरोप इतिहास का हम यदि अध्ययन करेंगे तो पाएँगे कि यह काल सामंती प्रवृत्तियों का काल था। मतलब मध्यकाल में अगर हम लोग यूरोप के इतिहास को पढ़ें तो हम लोग देखेंगे कि सामंती प्रवृत्ति का बोलबाला था। सामंती का मतलब हो गया कि जो बड़े बड़े जमींदार लोग थे, उन लोगों का प्रभाव समाज में था। इस काल में ना तो व्यापार वाणिज्य गतिशील था, ना ही धर्म का स्वरूप उदार और मानवीय था। इसका कहने का सीधा मतलब हो गया कि जो जमींदार लोग होते थे, उन लोगों को धन वगैरह जब मिलता था, उन लोगों के पास में जो धन था, उसका उपयोग वो लोग अपने सुख सुविधा का सामान जुटाने में करते थे, ना कि अपनी प्रगति के बारे में या व्यापार वाणिज्य के लिए करते थे। वो भोग विलासिता का जीवन व्यतीत करते थे और उस समय जो धर्म का स्वरूप था वो उदार नहीं था और ना ही मानवीय था। उदार का मतलब क्या हो गया? अंधविश्वास का बोलबाला था और छुआछूत वगैरह भी था, इसलिए इसे बोला जाता है कि मानवीय नहीं था। मतलब बहुत कुछ ऐसे समुदाय को मंदिर या मस्जिद या उस समय में वहाँ पर जो गिरजाघर होता हुआ होता था, वहाँ पर उन लोगों को प्रवेश वर्जित था। पृथ्वी के बारे में ज्ञान अत्यल्प एवं अंधविश्वास से युक्त था। मतलब पृथ्वी के बारे में जो भी ज्ञान था उन लोगों का, वो क्या था? बहुत ही कम था और अंधविश्वास था। उन लोगों का मानना था, जैसे अभी हम लोग पृथ्वी को कुछ अगर खुले मैदान में आप जाएँ और पृथ्वी को देखें तो लगेगा कुछ दूर के बाद वो पृथ्वी क्या हो रही है, तो नीचे गिर रही है। तो ये लोग उधर नहीं जाते थे। उनका मानना था कि उधर अगर हम लोग गए तो फिर गिरेंगे तो आसमान में कहाँ जाएँगे पता नहीं चलेगा। ऐसा ही समुद्र में जब ये लोग जाते थे, यही सोच इन लोगों की होती थी। इसलिए कहा गया है कि इन लोगों का पृथ्वी के बारे में जो ज्ञान था वो अत्यल्प एवं अंधविश्वास से भरा हुआ था।
सीमित भौगोलिक ज्ञान के कारण सामुद्रिक व्यापार भी सीमित था। मध्ययुगीन लोगों को विश्वास था कि पृथ्वी चपटी है एवं समुद्र में अधिकतम दूरी पर जाने पर पृथ्वी के किनारे से गिरकर अनंत में विलीन हो जाने का भय बना रहता था। समुद्री यात्रा अत्यधिक कष्टपूर्ण एवं असाध्य थी। जहाज़ छोटे और असुरक्षित थे तथा गति एवं सुरक्षा के लिए हवा पर निर्भर थी। कंपास या कुतुबनुमा जैसे दिशा सूचक यंत्र का ज्ञान अभी नहीं हुआ था, अतः दिग्भ्रमित होकर समुद्र में भटक जाने का भय भी बना रहता था। समुद्री यात्राओं के लिए राज्य की ओर से किसी प्रकार की सहायता नहीं दी जाती थी। इस विषम परिस्थिति में नाविकों एवं व्यापारियों द्वारा अटलांटिक जैसे महासागर की यात्रा करना अत्यंत दुष्कर था। भौगोलिक खोजों की पृष्ठभूमि। इस बीच यूरोप में कुछ ऐसी घटनाएँ घट रही थी जिसके फलस्वरूप यूरोपीय मध्ययुगीन मानसिकता से निकलने की को उद्धत हुआ। ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में जेरूसलेम, आधुनिक इजराइल में अवस्थित, जेरूसलेम अभी इजराइल में अवस्थित है। तो जेरूसलेम पर अधिकार के मुद्दे को लेकर हुए धर्म युद्ध में जब यूरोपीय सामंत मध्य एशिया की नवीन शक्ति अरबों से पराजित हुई तो सामंती गौरव के मिथ्याभिमान से ग्रसित यूरोपीय दंभ टूटने लगा। परंतु इसके कुछ सकारात्मक परिणाम भी सामने आए। धर्म युद्ध के दौरान ही यूरोपियनों को यह महसूस होने लगा था कि दुनिया के हर पहलू को समझा जाए। इन घटनाओं ने यूरोप में पुनर्जागरण की पृष्ठभूमि भी तैयार की। पहले मध्य युग में क्या था कि जो सामंत प्रवृत्ति वाले लोग थे, उनका मानना था कि हम ही शक्तिशाली हैं और हम जो बोलेंगे वही धर्म होगा। लेकिन इस युद्ध ने उनकी इस मानसिकता को बदल दी और उनको नए तरीके से सोचने के लिए विवश किया। मध्य युग में अरबों और तत्पश्चात तुर्कों ने विशाल अंतर्राष्ट्रीय साम्राज्य का निर्माण किया। इधर पंद्रहवीं शताब्दी के पाँच दशक पूर्व तक यूरोप और एशिया के मध्य व्यापार कुस्तुनतुनिया के मार्ग से होता था। परंतु चौदह ईस्वी में कुस्तुनतुनिया पर तुर्की आधिपत्य से यूरोपीय व्यापारियों के लिए इस मार्ग का व्यापार करना निरापद नहीं रहा, क्योंकि तुर्कों ने इस मार्ग से व्यापार के बदले भारी कर वसूलना शुरू कर दिया था, जिसका हल ढूंढना यूरोपियनों के लिए आवश्यक था।
इस काल में हुए नए नए आविष्कार ने समुद्री यात्रा एवं नौसेना के विकास को आसान कर दिया। यूरोपवासियों ने कंपास का ज्ञान अरबों से सीखा। इटली, स्पेन एवं पुर्तगाल के समुद्री, समुद्र तटीय इलाकों में नाव निर्माण कला में परंपरागत पद्धति की जगह खांच पद्धति विकसित हुई, जिससे बड़े एवं मज़बूत जहाज़ बनाए जाने लगे। दूरबीन का आविष्कार भी हो चुका था, जो सामुद्रिक अभियानों में काफ़ी सहायक था। अब मानचित्र में काफ़ी सुधार हो चुका था। इस संदर्भ में एस्ट्रोलोब अक्षांश जानने का उपकरण भी महत्वपूर्ण था। पुर्तगालियों ने एक नई किस्म के हल्के और तेज चाल से चलने वाले जहाज़ कैरावल बनाए। क्या तो कैरावल बनाए, एक जहाज़ था ये। इन नए उपकरणों एवं साहस के बल पर यूरोपीय नाविकों ने अटलांटिक एवं भूमध्य सागर में अपने जहाज़ उतारे। इसी क्रम में चौदह ईस्वी में पुर्तगाली व्यापारी बार्थोलोम्यू डियाज, कौन? तो बार्थोलोम्यू डियाज अफ्रीका के पश्चिमी तट होते हुए दक्षिण अफ्रीका के दक्षिणतम बिंदु उत्तमासा अंतरीप केप ऑफ़ गुड होप तक पहुँचा। चौदह ईस्वी में क्रिस्टोफर कोलंबस द्वारा अमेरिका की खोज की गई। आगे चौदह ईस्वी में पुर्तगाल का एक साहसी नाविक वास्को डिगामा उत्तमासा अंतरीप होते हुए भारत के मालाबार तट तक पहुँचा, पहुँच गया, जहाँ स्थानीय शासक जमोरिन द्वारा उसका स्वागत किया गया। कौन राजा? तो जमोरिन द्वारा। कहाँ पहुँचे? तो मालाबार तट, केरल के कालीकट। ज्ञातव्य है कि वास्को डिगामा की सफलता के पीछे कुछ नवीन संसाधनों का भी योगदान था। भारत के व्यापारी अब्दुल मजीद के भेंट वास्को डिगामा से दक्षिण अफ्रीका में हुए थे। किसका? तो अब्दुल चचा का भेंट हो गया। किससे? तो वास्को डिगामा से। अब्दुल चचा घूमने के लिए गए थे दक्षिण अफ्रीका और वहाँ पर उसको कौन मिल गया? वास्को डिगामा। और उसको लेते देते वो कहाँ चलाए? तो हमारे भारत में चले आए। कहाँ आए? तो इसके बारे में पहले ही बता दिया। इसी के सहयोग से उसे भारत आने का सीधा मार्ग मिल गया। इससे यूरोपियनों का साहस में वृद्धि हुई। वास्को डिगामा द्वारा भारत से लाए गए वस्तुओं को 26 गुना मुनाफे पर यूरोपीय बाजारों में बेचा गया। अमेरिका अर्थात नई दुनिया की खोज यूरोपियनों की नई उपलब्धि थी, जिसे चौदह में ही कोलंबस ने प्राप्त किया।
यद्यपि कोलंबस ने अमेरिका को भारतीय उपमहाद्वीप का हिस्सा समझा और यहाँ के निवासियों को रेड इंडियन कहा। अमेरिका के निवासियों को रेड इंडियन किन्होंने कहा? तो कोलंबस ने कहा। बाद में स्पेन के नाविक अमेरिगो वेस्पुची ने नई दुनिया को विस्तार से ढूंढा और इसे एक महाद्वीप बताया। इसी का नाम पर इस क्षेत्र का नाम अमेरिका पड़ा। तो अमेरिका का नाम अमेरिका किसके नाम पर पड़ा पड़ा? तो अमेरुगु, अमेरिगो वेस्पुची। अमेरिगो वेस्पुची। पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में मैगलन ने पूरी दुनिया का चक्कर जहाज़ से लगाया। कब? तो पंद्रह सौ उन्नीस ईस्वी में। किन्होंने? तो मैगलन ने। यह धारणा पुष्ट हो गई कि सभी समुद्र एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। आगे कैप्टन कुक ने ऑस्ट्रेलिया की खोज की। किन्होंने? तो कुक चचा। कौन? तो कुक चचा। साथ ही साथ न्यूजीलैंड के द्वीपों को अभी पता लगाया। सर जॉन और सेबास्टिन कैबोट ने न्यू फाउलैंड के द्वीपों का पता लगाया। भौगोलिक खोजों को प्रोत्साहन देने में विभिन्न यूरोपीय देशों के शासकों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जिसमें पुर्तगाल के राजकुमार हेनरी द नेविगेटर तथा स्पेन की महारानी इसाबेला इसबगेल की भुस्सी। इस प्रकार सोलहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक लगभग समस्त दुनिया की जानकारी यूरोप को हो चुकी थी। नई दुनिया, अमेरिकी महाद्वीप को यूरोपियों द्वारा नई दुनिया कहा गया, क्योंकि कोलंबस की यात्रा से पूर्व इसकी खोज की जानकारी नहीं थी। भौगोलिक खोजों का क्या परिणाम हुआ? भौगोलिक खोजों का परिणाम काफ़ी दूरगामी और महत्वपूर्ण साबित हुई। इस घटना ने पहली बार लोगों को संसार के एक वृहत भूखंड से परिचित कराया और विश्व के देश एक दूसरे के संपर्क में आए। एशिया और यूरोप के विभिन्न सभ्यताओं का जो पहले से विलग थी, परस्पर संपर्क स्थापित हुआ। नए देशों की खोज के द्वारा न केवल नए उपनिवेशों के साथ व्यापार करने को प्रोत्साहन मिला, वरन उन्होंने वहाँ अपनी सब सभ्यता, संस्कृति, धर्म एवं साहित्य का प्रचार करने का भी प्रयास किया। परंतु इसका नकारात्मक प्रभाव यूरोपीय उपनिवेशवाद के रूप में उभर कर सामने आया। अपनी विकसित एवं भौतिक आवश्यकताओं के निमित्त इन्होंने उन देशों का शोषण किया जो यूरोपीय देशों के उपनिवेश थे।
भौगोलिक खोजों के परिणाम निम्न रूपेण स्पष्ट किए जा सकते हैं। पहला, व्यापार वाणिज्य पर प्रभाव। देखते हैं इसको। नए देशों की खोज एवं नए व्यापारिक संपर्कों ने यूरोपीय व्यापार वाणिज्य में क्रांतिकारी परिवर्तन लाए। उपनिवेशों के आर्थिक शोषण से यूरोपीय देश समृद्ध होने लगा। इस प्रगति ने यूरोपीय व्यापार को चरमोत्कर्ष पर पहुँचा दिया। फलस्वरूप मुद्रा व्यवस्था का विकास हुआ। हुंडी, ऋण पत्र आदि व्यापारिक साख का विकास हुआ। व्यापार अपने स्थानीय स्वरूप से विकसित होकर वैश्विक रूप लेने लगा। नए देशों की खोज के पूर्व व्यापार मुख्य रूप से भूमध्य सागर और बाल्टिक सागर तक ही सीमित था, परंतु अब इसका स्थान अटलांटिक, हिंद और प्रशांत महासागर ने ले लिया। फलतः पेरिस, लंदन, एम्स्टर्डम, एंटवर्प आदि शहर विश्वव्यापी व्यापार का प्रमुख केंद्र बन गया और यूरोपीय व्यापार पर इटली का एकाधिकार जाता रहा। पहले यूरोपीय व्यापार पर इटली का एकाधिकार था, अब वह क्या हुआ तो समाप्त हो गया। इसके बदले मतलब इसके स्थान पर स्पेन, पुर्तगाल, हॉलैंड, इंग्लैंड तथा फ्रांस का प्रभाव बढ़ गया। कालांतर में अपने विशाल साम्राज्य को संभालने में स्पेन और पुर्तगाल इतने निमग्न हो गए कि इन्होंने अपने साम्राज्य को ही खो दिया। यूरोपीय देशों द्वारा खोजे गए नए देशों से आयातित बहुमूल्य धातु, विशेषकर अमेरिका से आयातित सोना तथा चांदी ने अर्थव्यवस्था के स्वरूप को ही बदल दिया। फलतः 80 वर्षों तक यूरोपीय अर्थव्यवस्था चांदी पर निर्भर रही। इससे मुद्रास्फीति की स्थिति उत्पन्न हो गई। बदलते हुए आर्थिक स्वरूप में व्यापार की प्रधानता बनी और वर्ग संबंधों में परिवर्तन आने लगे। इसके फलस्वरूप समाज के सामंती वर्ग के बदले में व्यापारी वर्ग का प्रभाव बढ़ने लगा। सबसे पहले पुर्तगालियों का आगमन, यूरोप भारत में यूरोपीय कंपनियों का स्थापना। भौगोलिक पुर्तगालियों का आगमन चौदह सौ अंठानवे, सबसे पहले पुर्तगाली, फिर अंग्रेज, फिर डच, फिर फ्रांसीसी, फिर डेनिश, फिर स्वीडिश। पुर्तगाली चौदह सौ अंठानवे, अंग्रेज सोलह सौ, डच सोलह सौ दो, फ्रांसीसी सोलह सौ चौसठ, डेनिश सोलह सौ सोलह, स्वीडिश सत्रह सौ इकतीस। पुर्तगाली चौदह सौ अंठानवे सबसे पहले पुर्तगाली और सबसे अंत में स्वीडिश आए। स्वीडिश कब आए? सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में आए। और पुर्तगाली कब आए? चौदह चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आए। पुर्तगाली के बाद कौन आए? तो अंग्रेज आए। कब? सोलह सौ दो, सोलह सोलह सौ में आए। सोलह सौ के बाद सोलह सौ दो में कौन आए? तो डच आए। उसके बाद फ्रांसीसी सोलह सौ चौसठ ईस्वी में, डेनिश सोलह सौ सोलह ईस्वी में। औपनिवेशिक साम्राज्यों का विकास। भौगोलिक खोजों के उपरांत उपनिवेशों की स्थापना के रूप में साम्राज्यवाद का विकास जारी रहा।
और यूरोपीय राष्ट्रों में तीव्र प्रतिस्पर्धा भी चलती रही। इसके फलस्वरूप व्यापार के माध्यम और स्वरूप में भी परिवर्तन आए। व्यक्तियों की जगह अब संगठित व्यापार, व्यापारिक कंपनियों ने व्यापार का संचालन आरंभ किया और इसी उद्देश्य से विशेषाधिकार तथा अन्य सुविधाएँ प्राप्त करने के लिए ये कंपनियाँ प्रयत्नशील हुई। England, Holland, Sweden, Denmark, France आदि देशों में ऐसी कंपनियाँ स्थापित हुई। इनमें से कुछ कंपनियाँ व्यापारियों के के द्वारा प्रायोजित थे और कुछ राज्यों द्वारा। आगे अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तथा अन्य द्वीपों, द्वीप समूह में उपनिवेश एवं बस्तियाँ बसाई गई। प्रारंभ में पुर्तगाल और स्पेन उपनिवेश स्थापित करने में अग्रणी रहे, परंतु सोलहवीं सदी के अंत तथा सत्रहवीं सदी के प्रारंभ में फ्रांस भी शामिल हो गया। वाणिज्यवाद का विकास। नए देशों की खोज तथा व्यापार के वैश्विक विस्तार के फलस्वरूप आधुनिक पूंजीवाद का जन्म हुआ। इस आर्थिक व्यवस्था में बुलियन की महत्ता बढ़ी। सोने की महत्ता ने यूरोपीय देशों का ध्यान इस ओर आकृष्ट किया और अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोने की एवं चांदी की लूट हुई तथा साथ साथ इसका भंडारण भी किया जाने लगा। इस भंडारों की प्राप्ति में स्पेन अग्रणी था।